सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाएए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े हसानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का सवागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं वीजनिंग का टोपिक और वीजनिंग में आज हम बात करेंगे coding decoding के बारे में दोस्तो coding decoding के अंदर जैसे कि आप सभी को पता है कि एक question definitely हर बार आता है तो ये करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है और दोस्तो coding decoding करने से पहले हमें basic alpha weight के बारे में जानकारी होना बहुत जरूरी है जैसे कि M कितने नंबर पर आता है K कितने पर आता है W कितने पर आता है इन सभी के बारे में हमें पता होना चाहिए इनकी counting के बारे में पता होना चाहिए तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में देखेंगे और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी जिंदगी में एल्फा वेट की काउंटिंग नहीं भूलेंगे दोस्तों question paper में हमें फटाक से पता चलना चाहिए कि Q कितने पे आता है, M कितने पे आता है, J कितने पे आता है, U कितने पे आता है अगर हम एक second के अंदर पता कर लेते कि कौन structure कितने पे आता तो हम बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम इसी के बारे हम जानते हैं कि आप किस तरह से इनको जल्दी से याद कर सकते हैं देखिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं A, B, C, D, E देखिए ये A, B, C, D में पहले 5 अक्सर ये बिल्कुल आसान होते हैं ये कोई भी बंदा याद रख सकता है कि C कितने पहाता है, D कितने पहाता है और E कितने पहाता है, इसी तरह से लाश्ट के अंदर X, Y, Z जो होता है इनको भी हम बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं कि ये 24 पहाता है, Y 25 पहाता है और Z 26 पे आता है दोस्तों कहने का मतलब यह है कि सिरू के जो पांच अकसर और लाश्ट के तीन अकसर यह हमें याद रखना बहुत आसान है यह हम बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं और अब हम आगे देखते हैं कि आगे कौनशे अकसर है अब देखे दोस्तों इसके अं दोनों को उल्टा करने पर हमें 6 की आकरती मिलती है F और P को देखे हम दोनों को उल्टा कर देंगे इस तरह से तो यह हमें कुछ-कुछ 6 के जैसा मिलेगा और दोस्तों 6 से हमारे कितने नंबर बनते हैं एक तो 6 बनता है एक 16 बनता है ठीक है और दोस्तों हमें पता है कि 26 प सोहला पर आजाएगा इस तरह से आप इसे बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं देखिए यहां से हमारे उच्छे नंबर से दो अक्सर हो रहे हैं तो चलिए अब हम आगे देखते हैं कौन सा अक्सर है अब देखिए आगे हैं हमारे पास जी और क्यू अब इसमें भी दोस्तों यहां पर हम साथ के जैसा यह दिखाई दे रहा है हमें और इसी तरह से क्यू के अंदर यह देखिए दोस्तों यह भी साथ के जैसा दिखाई दे रहा है यहां से तो दोस्तों वही बात आती है कि साथ से हमारे कितने अक्सर कितने नंबर बनते हैं एक तो साथ बनत जी के लिए और क्यों किसके लिए हो जाएगा सत्रा के लिए हो जाएगा तो इस तरह से इन दोनों को भी हम याद कर सकते हैं चलिए अब हम आगे देखते कि आगे कौन साक्सर है अब देखिए दोस्तों बात आती है एच को हम किस तरह से याद रखेंगे देखिए दोस्तों ह है इस तरह से लेखते हैं हम सभी को पता है और है को दिए ऊपर और नीचे से इस तरह से हम दोन हमने दोनों तरफ से मिला दिया इसे तो क्या बन जायेगा हमारा आठ बन जायेगा तो यानि कि फिर क्या हुआ H कितने पर आता है 8 नमबर पर आता है तो इस तरह से हम इसे बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं अब हम आगे देखते हैं आगे आता है दोस्तों हमारे पास I दोस्तों आपने देखा होगा कि I को हम बड़े बड़े में ऐसे लिखते हैं तो ऐसा लिखने में ये देखिए दोस्तों ये जो है हमारा अल्फावेट कुछ कुछ 9 के जैसा हमें दिखाई दे रहा है तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा I कितने पर आएगा दोस्तों वो 9 पर आएगा तो इस तरह से हम बिल्कुल असानी से इसे याद रख सकते है यानि कि देखते ही हमें पता चल रहा है और आगे देखते हम आगे कौन सक्सर आता है आगे आता है दोस्तों हमारे पास J आता है J को देखिए हम किस तरह से याद रखेंगे J में देखिए दोस्तों उपर का जो है ये डंडा जो है इसे हम एक माल लेंगे और नीचे जे में जो ये मुडा हुआ है इसे हम बिल्कुल जीरो बना देंगे तो यहां से क्या बन जाएगा हमारा एक और जीरो यानि कि दस यहां से हमारा 10 हो जाएगा यानि कि J कितने पे आता है फिर 10 पे आता है यहां से हम इस तरह से इसे बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं और आगे हम देखते हैं कि आगे कौन सा आता है आगे आता है दोस्तो के दोस्तो हरियाना में हमारे हडियाना में बच्चे कहते हैं कि मजाक मजाक में कहते हैं कि A, B, C, D का 11 अक्सर K होगा है तो यानि कि वो उसे में बता रहा है कि क्या है, K होता है 11 अक्सर K होता है तो यहाँ यह बिल्कुल नसानी से हम याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या आता है आगे आता है दोस्तों हमारे पास 면 अब देखिए एल को हम किस तरह से याद रखेंगे और इसurar को हम इस तरह से लिखते हैं आप सभी को पता हैं तो वर में हम क्या करेंगे उपर का जो PorscheN है उसे थोड़ा सा आघे बढ़ा देंगे इस तरह से इसे बढ़ा देंगे तो यह सेप किसकी बन जाएगी दोस्तों करीब करीब दो के आसपास बन जाएगी यानि कि दो की बन जाएगी दो के जैसी बन जाएगी और दो से हमारे क्या क्या काउंटिंग बनती एक तो दो बनती है एक बारा बनती है ठी कि L कितने पर आता है 12 नंबर पर आता है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा अक्सर आता है हमारे पास आगे हम लेके चलते दोस्तों दो अक्सर को लेके चलते हैं एक तो हमारे पास M है और एक हमारे पास W है अब देखें दोस्तों इसमें भी वही लोजिक लगाएं यह हमें लग रहा है और 3 से वही वात आती है दोस्तों कि 3 से क्या क्या बनता एक तो 3 बनता है 13 बनता है तीन पर हमें पता है कि C आता है और बाद में क्या रहे गया 13 रहे गया और 23 रहे गया यानि कि M कितने पर आएगा वो 13 पर आएगा और W कितने पर आएगा 23 पर आएगा इस group में हम आपको दोस्तो systematic ढंग से study करवाएंगे इस group में आपको हर रोस दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी वो theoretical होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे और उनका mock test भी लेंगे इस group में आपको दोस्तो 10 unit के PDF study notes दिये जाएंगे इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर unit में most important repeated question की PDF दी जाएगी तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमारे इस group को join कीजिए और अपनी study अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो description box में दिया हुआ है आगे आते दोस्तो हमारे पास N N हमें पता है दोस्तो हम N को दो तरह से याद रख सकते की एक तो M है वो N के बाद आता है जैसे की M N और M हमने अभी पता है की वो 13 नमबर पे आता है तो N कितने पे आएगा 14 नमबर पे आएगा और इसे हम एक दूसरे तरीके से भी याद रख सकते है जैसे की N है इस तरह N को हम दो हिस्सों में काट लेंगे इस तरह से हमने काट लिया इन दो हिस्सों में काटने के बाद दोस्तो हमारे पास यह देखिए यह भी 7 के जैसा लग रहा है तो इन दोनों को जब हम add करेंगे तो 7 और 7 कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा तो यहां से हम इस तरह से भी N को याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं आगे कौन शाद आता है आगे देखिए दोस्तों आगे आता है हमारे पास O O को जैसे की हमने अभी बताया की M N O 3.81 आते हैं तो उनको हम इस तरह से याद रख सकते हैं की M आता है 13 पे N अत चौधा पे वाता है 15 पे आता है ठीक है दोस्तों इस तरह से आब बिल्कुल पासानी से याद रख सकते हैं आगे देखते हैं आगे देखिए दोस्तों आगे हमारे पास आता है आर और एस अब देखिए आर को हम किस तरह से याद करेंगे आर को वही बात आई दोस्तों आर को हम इस तरह से लिखते हैं और नीचे से जब हम इसे मिलाएंगे तो ये हमारा आठ के जैसा हो जाएगा ठीक 28 कुछ होता ही नहीं है और 8 पे हमारा एच आता है और बच गया क्या दोस्तों हमारे पास 18 बच गया तो इसका मतलब क्या हुआ आर कितने पर आता है 18 नंबर पर आता है तो इस तरह से हम इसे बिलकुल उसानी से याद रख सकते हैं तो आगे दोस्तों हमारे पास आता है टी अब देखे टी को याद रखना बिलकुल असान है जैसे कि हम कहते हैं 2020 मैच होते हैं हमारे यहाँ पे तो यहां से हम इसे बिलकु असानी से याद रख सकते है टी यानि टवन्टी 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 तो यहां से हम बिलकुल असानी से याद रख सकती है अब आगे देखते हैं दोस्तों आगे आता है हमारे पास यू, यू को देखे दोस्तों किस तरह से याद रखना है अब इसके लिए थोड़ा सा हमें माइंड लगाना पड़ेगा इसे भी दोस्तों हम चोटी AVCD में लिखने कोशिस करेंगे देखें दोस्तों यू को कुछ-कुछ हम चोटी AVCD में इस तरह से भी लिखते हैं तो इसके अंदर क्या होता है दोस्तों यह जो पार्ट है हमारा दो के जै सा लग रहा है तो यहां से हम किस तरह से याद कर सकते इसे कि यह कितने पर आएगा 21 नंबर पर यह आएगा तो इस तरह से कुछ लोजिक लगा के हम बिलकुल लसानी से इसे याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे आता है दोस्तों हमारे पास वी अब दे तो V का मतलब क्या हुआ है ये 22 पे आता है तो इस तरह से हम बिलकुल वी को बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं तो इस तरह से दोस्तो हमारे A to Z सभी अलफाबेट हो जाएंगे बिलकुल असानी से और अगर आप एक वार फिर से रिवीजन करना चाहों तो यहां से कर सकते हैं और दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए और घंटे का बटन जरूर दवाएए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तो